हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो agragami आने वाले N T P C group D all India exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। ये Mock test नंबर वन है जिसमें टॉप सिलेक्टेड फोर्टी क्वेश्चन लिए गए हैं। इस टॉप सिलेक्टेड फोर्टी क्वेश्चन में हम Gk, जीएस और जनरल अवेयरनेस के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका फर्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की अधिकतम उम्र सीमा क्या है। जो उच्च न्यायालय है, उच्च न्यायालय की जो मैक्सिमम सेवानिवृत्ति की सीमा है वो बासठ वर्ष होती है, जबकि उच्चतम न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उसकी मैक्सिमम उम्र सीमा पैंसठ वर्ष होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय न्यायाधीशों की जो मैक्सिमम उम्र सीमा होती है वह निर्धारित की गई है, जबकि उच्च न्यायालय व उच्चतम न्यायालय के जो निम्न उम्र सीमा होती है उसको निर्धारित नहीं की गई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोणीय संवेग किसके बराबर होता है। जो कोणीय संवेग होता है वह जड़त्व आघूर्ण और कोणीय वेग के गुणनफल के बराबर होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा लौह अयस्क है। जो लोहा होता है उसका अयस्क मैग्नेटाइट होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। मैग्नेटाइट लोहे का अयस्क होता है। इसके साथ दोस्तों आप याद रखिएगा जो बॉक्साइट है वो एल्युमिनियम का अयस्क होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मिश्र धातु नहीं है। तो इसमें से जो मिश्र धातु नहीं है उसको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे स्टील एक मिश्र धातु है, पीतल मिश्र धातु है और ये ब्रांच नहीं है दोस्तों, ये ब्रास है, ब्रास भी एक मिश्र धातु है, जबकि एक तांबा एक तत्व है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड्स का कारण क्या है। तो एड्स जो होता है वायरस के कारण फैलता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है। जो शैवाल होते हैं उसकी जो कोशिका भित्ति होती है वह सेलुलोज की बनी होती है। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा।
शैवालों की जो कोशिका भित्ति होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको दोस्तों आप याद रखिएगा। ये एल पी और Group d में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं। इस प्रश्न को आप याद रखिएगा कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? जो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी हो है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी है। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा, यही भारत की सबसे बड़ी नदी पूछते पूछता क्वेश्चन, तो इस प्रश्न का राइट आंसर गंगा होता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो भारत की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है वो गाडविन ऑस्टिन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी गाडविन ऑस्टिन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में रिपीटेड हो चुके हैं कि आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में कब गठित किया गया था? तो आंध्र प्रदेश एक भाषाई राज्य के रूप में उन्नीस सौ छप्पन में गठित किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि आंध्र प्रदेश जो राज्य है भाषा के आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि जर्मन सिल्वर में निम्न जर्मन सिल्वर में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व नहीं होता है? जो जर्मन सिल्वर होता है उसमें सिल्वर की मात्रा नहीं होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मानव अस्थि का मुख्य तत्व क्या है? जो मानव की अस्थि होती है उसका जो मुख्य तत्व होता है वो फास्फोरस होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। मानव अस्थि का जो मुख्य तत्व होता है फास्फोरस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओलियम क्या है? तो ओलियम जो होता है एक साध्रुम सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। ओलियम साधुर्म सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हार्मोन का उदाहरण क्या है? हार्मोन जो होता है उसका उदाहरण क्या होता है? तो हार्मोन का जो उदाहरण है ऑक्सीटोसिन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पक्षियों की जो हड्डियां होती हैं वो कैसी होती हैं? जो पक्षियों की जो हड्डियां होती हैं वातील होती हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। पक्षियों की हड्डियां वातील होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सबसे अधिक प्रत्यास्थ है? तो जो दिया गया है इसमें सबसे अधिक प्रत्यास्थ कौन है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। स्टील जो है वो सबसे अधिक प्रत्यास्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में समान नागरिकता संहिता लागू है? भारत का जो गोवा राज्य है वहाँ पर समान नागरिकता संहिता लागू है। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, गोवा राज्य में समान नागरिक संहिता लागू है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्रव में कौन सा उष्मा का बहुत अच्छा चालक है? जो द्रव होता है उसमें उष्मा का सबसे अच्छा चालक पारा है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा, द्रव में पारा का उष्मा उष्मा का बहुत अच्छा चालक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, झूठ का पता लगाने वाला यंत्र है। ये झूठ का पता लगाने वाला कौन सा यंत्र है? इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, पॉलीग्राफ। झूठ का पता लगाने वाला यंत्र पॉलीग्राफ होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। किसी मनुष्य के शरीर का तापक्रम सेंटीग्रेड में पूछता क्वेश्चन तो इसका आंसर सैंतीस सेंटीग्रेड होता, लेकिन यहाँ फ़ारेनहाइट में दिया है तो फ़ारेनहाइट में दोस्तों आप याद रखिएगा अट्ठानवे फ़ारेनहाइट होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। तो किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य ताप अट्ठानवे फ़ारेनहाइट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत को टी बी मुक्त देश बनाने का लक्ष्य कब तक का है? भारत को टी बी मुक्त देश बनाने का लक्ष्य दो हज़ार पच्चीस का है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा, भारत सरकार दो हज़ार पच्चीस तक टी बी मुक्त भारत को टी बी मुक्त देश बनाने का लक्ष्य रखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा खाद्य स्रोत लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है? जो लोहे का सर्वोत्तम स्रोत है वो सेब है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, सेब में लोहे का मात्रा अधिक पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? तो प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार दिए गए थे? तो प्रारंभ में सात मौलिक अधिकार दिए गए थे। तो इस इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा जो वर्तमान में है मौलिक अधिकारों की संख्या छः है। इसमें से एक आपका संपत्ति का जो अधिकार था इसे संविधान से निकाल इसे अनुच्छेद तीन सौ ए में रख दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस तापमान पर जल का घनत्व अधिकतम होता है? तो जल का जो अधिकतम घनत्व होता है चार सेंटीग्रेड पे होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। तो जल का जो अधिकतम घनत्व होता है चार सेंटीग्रेड पे होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको आप याद रखिएगा कि विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम आलोकित किया गया था। तो विद्युत विद्युत धारा का जो चुंबकीय प्रभाव था सर्वप्रथम किसके द्वारा आलोकित किया गया था? तो ओरेस्टेड द्वारा आलोकित किया गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सबसे पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिहार बंगाल से अलग कब हुआ था? जो बिहार राज्य है बंगाल से कब अलग हुआ था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। तो बिहार उन्नीस सौ बारह में बंगाल से अलग हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा कि परमाणविक संख्या जेड एवं द्रव्यमान संख्या ए, परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा जेड। परमाणविक संख्या जेड एवं द्रव्यमान संख्या ए, परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या होती है वो परमाणविक संख्या के बराबर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो एक्टिव तत्व कौन सा नहीं है? तो इसमें से जो कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा जर्कोनियम। जर्कोनियम जो तत्व है रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है, जबकि इसके अलावा एस्टेटिन, फ्रांसियम, ट्राइट्रियम ये रेडियो एक्टिव तत्व हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, इसको भी आप याद रखिएगा कि I P L दो हज़ार बीस का फाइनल मैच किस टीम ने जीता है? जो I P L दो हज़ार बीस हुआ है उसमें जो फाइनल मैच है मुंबई इंडियंस ने जीता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर यह खिताब जीता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तंबाकू दिवस कब मनाया जाता है? तंबाकू दिवस इकतीस मई को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीका वायरस मानव शरीर के किस भाग को ग्रसित करता है? तो जीका वायरस मानव शरीर के दिमाग को ग्रसित करता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। जीका वायरस मानव शरीर के मस्तिष्क को प्रभावित करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? जो हृदय की धड़कन होता है उसको नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज की आवश्यकता होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी पोटेशियम। हृदय की धड़कन को कंट्रोल करने के लिए पोटेशियम की आवश्यकता पड़ती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिजली के जो बल्ब होता है उसका जो फिलामेंट होता है वो किस तत्व का बना होता है? बिजली के बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन का बना होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होता है। बिजली के बल्ब का जो फिलामेंट होता है टंगस्टन तत्व का बना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एस आई सिस्टम तापमान की क्या है? तो एस आई सिस्टम में तापमान की इकाई क्या है? तो एस आई सिस्टम में तापमान की जो इकाई है वो केल्विन है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, केल्विन को कैसे प्रदर्शित करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बीस शांति के लिए किस संस्था को दिया गया है? तो नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बीस शांति के लिए किस संस्था को दिया गया है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बीस शांति के लिए डब्ल्यू एफ पी को दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म होता है World Food Programme. World World Food Programme को दो हज़ार बीस का शांति का पुरस्कार दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिवाजी का राज्य अभिषेक कहाँ हुआ था? शिवाजी का जो राज्य अभिषेक हुआ था वह रायगढ़ में हुआ था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा, रायगढ़ में शिवाजी का राज्य अभिषेक हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्वालियर राज्य की स्थापना किसने की थी? जो ग्वालियर राज्य है उसकी स्थापना बाजीराव सिंधिया ने किया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा, ग्वालियर राज्य की स्थापना बाजीराव सिंधिया ने किया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार बीस में भारत का कौन सा स्थान है? तो हेनले हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार बीस में भारत का चौरासीवां स्थान है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पीतल में कौन सी धातु होती है? तो जो पीतल होती है वो किसका किसका मिश्रण है? इस प्रश्न का राइट आंसर बताइए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा, पीतल जो होता है वो कॉपर और प्लस जिंक का मिश्रण होता है, इसको आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि मायो मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? जो मायोग्लोबिन होता है उसमें कौन सी धातु होती है? इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा, मायोग्लोबिन में कॉपर धातु होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ये होगा। दोस्तों यदि ये वीडियो।